हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम -12 th biology NCERT में Chapter-4 के जितने भी Important Question हैं दोस्तों, जो पेपर के दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, वो हम आपके लिए इस वीडियो में लेकर आए हैं। तो दोस्तों, इसके पहले यदि आपने प्रीवियस, अ, वीडियो नहीं देखे हैं, जिसमें हमने एक से लेकर तीन पार्ट तक के पू-, पूरे महत्वपूर्ण क्वेश्चन करा दिए थे, तो चलिए आज चौथे पार्ट में चलते हैं। चौथे पार्ट में देखिए, सबसे पहला जो क्वेश्चन है हमारा वो है दोस्तों, मानव में होने वाले यौन संचरित रोगों का वर्णन कीजिए। देखिए दोस्तों, डेफिनेट कोई ना कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा, चाहे वो एड्स का पूछ ले या किसी और का। तो मानव में जितने भी यौन संचरित रोग हैं तो उसका वर्णन करने के लिए आएगा। वो शॉर्ट क्वेश्चन में भी देखिए आ सकता है दोस्तों, और ये लॉन्ग क्वेश्चन में भी क्वेश्चन पूछा, पूछा जा सकता है। चलिए दोस्त, दूसरा क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्या है, जन्म नियंत्रण की प्रमुख विधियों का वर्णन कीजिए, यानी जनसंख्या नियंत्रण की जो प्रमुख विधियां हैं इनका वर्णन करना है। यह भी पेपर में कई बार आ चुका है और इस बार भी पेपर में आ सकता है, इसकी पूरी संभावनाएं आने की। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो है एमनियोसेंटेसिस क्या होती है। देखिए दोस्तों, क्या समझाना है हमको, एमनियोसेंटेसिस क्या होती है तथा यह कैसे की जाती है। क्या दोस्तों, एमनियोसेंटेसिस क्या होती है तथा यह कैसे की जाती है, इसके गुण व अवगुण समझाना है। देखिए, इसके गुण और इसके अवगुण या दोष को समझाना है। चलिए इसके बाद देखते हैं दोस्तों, कुछ शॉर्ट क्वेश्चन आंसर में आपके लिए कौन-कौन सा आ सकता है। देखिए तो शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है, कुछ टिप्पणी लिखने के लिए आ सकता है। जैसे देखिए शॉर्ट क्वेश्चन में क्या आएगा, टिप्पणी लिखने के लिए आएगा, जिसमें देखिए पहला जो हमारे पास है ये है वैसेक्टोमी। ठीक है दोस्तों, पहला जो आपसे पूछा जाएगा वो क्या है, वैसेक्टोमी। इसके बाद देखिए जो दूसरा है हमारा वो क्या है, ट्यूबेक्टोमी होता है। चलिए दोस्त, तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें क्या हमारा तीसरा है गिफ्ट। गिफ्ट को समझाइए, आपके लिए आ सकता है। चलिए दोस्तों, इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट है वो है गिफ्ट के बाद आ गया जिफ्ट। जिफ्ट को भी शॉर्ट पूछा जा सकता है, जिफ्ट को समझाइए शॉर्टकट में। इसके बाद दोस्तों देखिए अगला क्वेश्चन हमारा M T P. M T P को शॉर्ट में समझाने के लिए पूछा जा सकता है। इसके बाद देखिए जो छठा क्वेश्चन है हमारा, इसमें हार्मोनल गर्भ निरोधक। देखिए गर्भ निरोधक पर टिप्पणी लि-, लिखने के लिए आ सकता है, शॉर्ट क्वेश्चन में भी आ सकता है और लॉन्ग क्वेश्चन में भी दे सकता है। तो चलिए दोस्तों, इन क्वेश्चनों को आप अच्छे से तैयार कर लीजिए। और दोस्तों यदि आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर, वीडियो यदि आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और कमेंट करें, साथ ही साथ दोस्तों के बीच शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।